किसान साथियों, आज हम आए हुए हैं Dehradun में FRI में, और यहाँ पर मैं पहुँचा हूँ बैम्बू की नर्सरी देखने के लिए। जब कोई पौधा हम यहाँ से लेते हैं तो वो एक सर्टिफाइड पौधा होता है और उस पर कोई क्वेश्चन नहीं हो सकता है। और मेरा उद्देश्य रहा है कि मैं जो भी बात आप लोगों को बताऊं तो वो सरकारी अधिकारियों के मुख से बतवाऊं, जिससे कि आपको विश्वास हो और आप गलती करने से बचें। मेरे साथ खड़े हैं संदीप कुमार जी, जो यहाँ पर सेंट्रल नर्सरी है उसके इंचार्ज हैं।
इंचार्ज।
एक खड़े हैं मनीष जी, जो यहाँ के हेड माली हैं। अब हम आपसे कुछ प्रजातियां जांचेंगे, देखेंगे और जानेंगे संदीप कुमार जी से कि इन प्रजातियों की क्या खासियत है और क्या पौधे यहाँ से मिल सकते हैं इनको, और अगर मिल सकते हैं तो किस प्रकार मिल सकते हैं। और हमने विभाजित भी किया है, वो पौधे हमने थोड़ा सा शॉर्ट लिस्ट करे हैं कि जिनसे किसानों को बहुत कुछ ज़्यादा ना करना पड़े और अच्छी आमदनी भी हो। आज के एक और साथी मेरे साथ हैं, doctor DP Singh. Doctor DP Singh हमारे डीआरडीओ के ए, मेरे साथ ही मतलब रिटायर हुए थे लगभग आगे पीछे, और ये हॉर्टिकल्चर के बहुत विशेषज्ञ हैं। तो इन्होंने मुझसे कहा कि त्यागी जी एक बार FRI अवश्य जाना चाहिए, जहां पर हम आज आए हुए हैं। आइए अब जानते हैं संदीप कुमार जी से इनके पौधों के बारे में। संदीप जी, हमें पहले ये बताइए कि जो हमने अभी डिस्कस कर रहे थे, हम ये मानकर चलते हैं, हमें छह वैरायटी ऐसी बताइए जिसमें पहली हमें जो ये है बायोमास अच्छी तरह मिले, दूसरी जो स्ट्रक्चर में जैसे आसपास टाल पर लोग खरीदते हैं, सीढ़ी बनाने के काम आए, फंचक बनाने के, उनका एक छतरी सी बनाने के काम आए, और एक सबसे ज़्यादा जो बिजनेस इंडिया में इस टाइम है और सारा बांस इंपोर्ट होता है, जो हमारी अगरबत्ती की स्टिक बनती है।
ओके, बायोमास के लिए, बायोमास के लिए। सीढ़ी बदन। ओके, अगर
इन तीन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हमें कम से कम छह वैरायटी ऐसी बताइए जिन्हें हम कर सकें।
देखिए, सबसे पहले तो सभी साथियों को मेरा नमस्कार। जैसे सर ने बताया है कि बैम्बू की जो नर्सरी है उसमें सर्टिफाइड पौधे के बारे में बताया जाता है और सर्टिफाइड पौधे ही उसमें दिए जाते हैं।
जैसे अभी सर ने बताया।
वो बात बिल्कुल सही है। हम जो भी बताएंगे इधर साइंटिफिक बात बताएंगे। अगर बायोमास की बात करें तो सबसे पहले नंबर पे आता है इंडिया में जिसे जाना जाता है नंबर एक जो है Dendrocalamus giganteus, जिसे मोटा बांस या हाथी बांस के नाम से भी जाना जाता है। उसमें सबसे ज़्यादा वो क्या है, वेटेड होने की वजह से और सबसे ज़्यादा मोटा होने की वजह से सबसे ज़्यादा उसमें बायोमास पाया जाता है। सब उससे ज़्यादा बायोमास जो है इंडिया में जितने भी बैम्बू की स्पीसीज है किसी में नहीं पाया जाता है।
दूसरे नंबर पे अगर बात करें बैम्बूसा बालकुआ, बैम्बूसा बालकुआ जो है उसमें दूसरे नंबर पे बायोमास पाया जाता है, वो बहुत ही बैम्बू ठोस और वेटेड होता है। तीसरे नंबर पे बात करें हम बैम्बूसा तुल्डा, bambusa tulda आजकल बहुत लगाया जा रहा है और उसमें जो है काफ़ी अच्छी मात्रा में बायोमास पाया जाता है। ये जो तीन वैरायटी मैंने आपको बताई है, इनमें बायोमास के लिए ये बहुत बायोमास के लिए हमने तीन स्पीसीज बताई हैं।
देखो अच्छी वैरायटी है।
बाकी जो आर्टिकल्स के लिए बात करें या जिससे मान लिया सीढ़ी के सीढ़ियाँ बनाई जाती हैं या दूसरे और काम में यूज होता है, सबसे नंबर एक पे आता है बैम्बूसा पोलीमार्फा। बैम्बूसा पोलीमार्फा जो है उससे आप हर तरह के आर्टिकल्स बना सकते हैं। उसका रीज़न ये होता है जो उसकी बांस की जो नोट्स होती हैं वो बहुत ही लंबी होती हैं और फ्लेक्सिबल होती हैं, जिसको चीरने फाड़ने में बहुत ही आसानी से वो हम कर सकते हैं। दूसरे नंबर पे अगर बात करें हम फेंसिंग की अगर बात कर लें, फेंसिंग एक हमें क्या होता है कि किसानों को बहुत सारी आ, ये दिक्कत आती है कि कोई भी फसल लगाते हैं या कुछ भी जंगली जानवरों से या सब्जियां लगाते हैं, जंगली जानवरों से मान लिया खतरा भी रहता है, है ना, जंगली जानवर उनको फसल को उनकी किसी भी तरह की होती है हानि पहुंचाते हैं।
<coughs> सब्जियां लगाते हैं।
तो बैम्बूसा बैम्बू जो कटीला बैम्बू होता है उसको आप फेंसिंग के साथ साथ लगा सकते हैं। उससे क्या है, आपकी एक फेंसिंग टाइप बन जाएगी और आपके जो भी फसल होगी उससे जानवरों से उसकी सुरक्षा होगी।
ये क्या कटंगा वाला बताया आपने?
हाँ, कटिंगा बैम्बूसा बैम्बोज, हाँ बैम्बूसा बैम्बोज कटीला बैम्बू होता है, ठीक है।
कटिंग, बैम्बूसा cutting. अच्छा।
अगर फिर हम बात कर लें एक ये हमारा बैम्बूसा आ, ये मूली बांस है, मेलुकाना बेसीफेरा, मोलिकाना बेसुफे बेसीफेरा का होता है। ये जैसे हम मान लिया फसल में कोई जैसे मचान टाइप बनाते हैं उसमें या कोई झोपड़ी बनाते हैं तो इसको चीर करके उसकी झोपड़ी वगैरह हम बड़ी इजली से बना सकते हैं। ये बैम्बूसा जो हमारा मेलुकाना बेसीफेरा है उसके यूज के लिए है, ठीक है।
और नूतन जो आता है एक बांस जो है ना, टुल्डा और नूतन,
और टुल्डा और नूतन की देखो वो भी वैरायटी है, उनका बायोमास के लिए हम यूज करते हैं मैक्सिमम, दोनों का बायोमास के लिए यूज करते हैं।
दोनों का, टुल्डा और नूतन।
हाँ, एक आपने क्वेश्चन किया था कि जैसे सीढ़ियाँ वगैरह या कुछ इस तरह की हम बनाएं, किस बांस की बनाएं, उसके लिए Dendrocalamus strictus हमारे पास है, लाठी बैम्बू।
हाँ। हाँ। हाँ।
आप लाठी बैम्बू को जो है सीढ़ी में, क्योंकि वो ठोस होता है, उसकी नोट छोटी होती है और वो स्ट्रॉन्ग होता है, अंदर से वो पोली नहीं होता है, पोली से मतलब खोखला नहीं होता है, तो उसकी आप सीढ़ी और जो है इस तरह के जो राज मिस्त्री में जो हम वो पैड़ी बनाते हैं जो चढ़ने वाली होती है, तो उस यूज के लिए हम जो है Dendrocalamus strictus का यूज कर सकते हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा, कितने साल में मतलब ये तैयार हो जाता है काटने लायक? सभी या को थोड़ा कुछ आगे पीछे होते हैं इन सब में?
काटने लायक। देखो अगर बात करें मिनिमम जो है पाँच साल बैम्बू चार पाँच साल में तैयार होता है।
ठीक है।
हाँ,
अगर बेड़ा की बात करें तो एक बैम्बू चार से पाँच साल में पूरा मैच्योर हो जाता है।
देखभाल के ऊपर है आपके तरीका,
हाँ, देख अब उसके इसके साथ साथ आपकी देखभाल पे डिपेंड करता है। आप उसको अच्छे से टाइम टू टाइम खाद पानी देते रहेंगे, उसकी जो जड़ें हैं उसमें मिट्टी चढ़ाते रहेंगे। जैसे लीव्स फॉल हो जाता है, मान लिया पतझड़ ऋतु होती है तो उसमें सारे पत्ते जो होते हैं वो आप इकट्ठा करा के बैम्बू की जड़ों में इकट्ठा करा दीजिए। उसके बाद मिट्टी उस पर डलवा दीजिए। जैसे रेनी सीजन आएगा तो उसमें क्या है, पानी डल डल करके वो एक बहुत अच्छा खाद, बहुत अच्छा खाद जो है पौधे को मिलेगा।
बायोमास में कन्वर्ट हो जाएगी, खाद बन।
उससे आपके नए राइजोम ज़्यादा संख्या में निकलेंगे। तो आप ये भी करा सकते हैं।
किसान साथियों, ये बात यहाँ पर ध्यान रखिए, जिन भी लोगों से मैं मिला मैंने उनसे ये अवश्य पूछा कि बांस में लागत कितनी आती है। अधिकतर आपको शुरू में नर्सरी वाले सभी ये बताएंगे कि जहां घास हो सकता है वहां बांस हो सकता है, इसे किसी भी देखभाल की आवश्यकता नहीं है। किसान साथियों, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जब आपको बांस का पौधा लगाना होगा, वो एक अच्छी तरह गड्ढा खोदकर उसमें खाद डालकर, उसमें थोड़ा सा ये गोबर का खाद वगैरह डालकर अच्छी तरह दीजिए, और अगले साल भी आपको यही कार्य करना, अच्छा खाद देना है। उसके बाद धीरे-धीरे कम होता चला जाएगा, क्योंकि इसके पत्तों से बहुत बायोमास आ जाएगा और उससे खाद बनेगा। जो आपको ये बताते हैं, स्वप्न दिखाते हैं, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। हाँ, अगर आप ठीक से करेंगे, बीमारी इसमें बहुत कम होती है, ना के बराबर होती है, और आपको बार-बार के स्प्रे से छुटकारा मिलेगा और अच्छी आमदनी भी हो सकती
कि मैं बात करें जिसमें सबसे ज़्यादा बायोमास पाया जाता है, जिसको हाथी बांस हम बोलते हैं, ये हाथी बांस है, ये वाला Dendrocalamus giganteus, इसमें सबसे ज़्यादा बायोमास।
है। हाँ, अच्छा,
फिर वैसे ही हम बात करें ये bambusa tulda, मैंने कहा था दूसरे नंबर पर जो बायोमास की बात करें वो इसमें पाया जाता है, ये bambusa tulda, ये वाला, ये जो पीछे देख रहे हैं आप छोटा छोटा, ये बैम्बू होता है।
हाँ, तो टुल्डा। टाइम होता टुल्डा।
जैसे मान लिया मल्टीप्लाई अगर आप फार्मिंग में भी या खेती में भी कर सकते हैं तो उसके लिए आप मार्च लास्ट में, है ना भैया, हाँ मार्च में या फरवरी लास्ट में मल्टीप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि बांस के पौधे को गर्म चाहिए सर्वाइव के लिए।
हाँ फरवरी लास्ट मार्च में।
जैसे हमको,
मौसम खुल जाए।
इसकी ट्रेनिंग देते हो आप यहाँ इसे मल्टीप्लाई करने की?
हाँ हाँ
हाँ मल्टीप्लाई हाँ जिस टाइम हम करेंगे उस टाइम
अगर हम भेज दें किसी को या कोई कर ले, अच्छा उस टाइम देख ले, ठीक
हाँ, ये हम हम लोग कराते हैं, तो उस टाइम आप हमसे कांटेक्ट कीजिए, मल्टीप्लाई करा के दिखाएंगे।
ठीक है।
बैम्बू प्रोपेगेशन वेजिटेटिव तरीके से कैसे तैयार करते हैं वो भी हम दिखाएंगे।
बाल कुआं को भी कर सकते हैं हम, किसी को भी, सब किसी।
हाँ, बालकुआ सब कोई भी बैम्बू होता है सबको कर सकते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे आप इसी तरह से करते हैं सबको, वो टिश्यू कल्चर का नहीं है आपका?
हाँ,
सीड से भी करते हैं।
अच्छा, सीड से कौन से वाला करते हैं आप?
सीड से कलते, सीड, सीड से टुल्डा हो गया, कटीला हो गया, ये जो मैंने बताया था फेंसिंग के लिए सबसे अच्छा होता है, ये जंगली जानवरों से सुरक्षा के लिए।
अच्छा, ये टुल्डा है। हाँ, ये को बैम्बूसा टू,
ये बैम्बूसा बैम्बूज कटीला बैम्बू है, जो फेंसिंग के लिए जो मैंने बताया था कट, हाँ कटीला बांस जिसे बोलते हैं वो ये है।
वो कटंगा जिसे बोलते हैं, कटीला।
और फेंसिंग के लिए आप इसे लगा सकते हैं, ये ज़्यादा हाइट भी नहीं लेता है, 10 से 20 फीट की मुश्किल से हाइट लेगा, ठीक है। और आपकी जो बाउंड्री है वो एक सिक्योर बाउंड्री हो जाएगी इससे।
कितनी दूरी पर लगाएंगे हम इसको?
ये कटंगा और कटीला दोनों अलग।
दोनों एक ही है, एक ही होता है।
अच्छा, ये कितनी दूरी पर लगाएंगे हम इसको? बाउंड्री पे पाँच फीट पे लगा देंगे,
हाँ, इसको, इसको पाँच फीट पे लगा दीजिए आप। और जो पाँच फीट का जो आपका स्पेस बचता है, जब ये बड़ा होगा तो वो स्पेस ये कवर कर लेगा। बालकुआ का बेड़ा आप देख सकते हैं, ठीक है।
कवर कर लेंगे। ठीक है। ये कितने साल का है लगभग ये?
ये फिफ्टीन, ये वाला जो बैम्बू आपने पकड़ा है ये दो साल का है।
हाँ, ये
हाँ, दो साल से प्लस है ये। ये मैच्योर, मैच्योर बेड़ा नहीं, मैच्योर कलम बैम्बू नहीं है, ये काटते रहते हैं, ये देख सकते हैं आप, ठीक
अच्छा, काटते, अच्छा काटते रहते हैं आप इनमें से।
एक तो कटे हुए बीच में लगे हुए।
है। ये बीच में कटे हुए भी हैं,
हम्म
ये देखो,
ठीक है।
हम्म हम्म हम्म, ठोकरे हैं
ये जो मैच्योर हो जाता है तो उसको हम काट देते हैं, ठीक है। और ये हमारा बैम्बूसा वल्गरिस ग्रीन,
ये दोनों।
हाँ ये दोनों बैम्बूसा वल्गरिस ग्रीन है,
बहुत लंबी चली गई इसके लिए।
बैम्बूसा वल्गरिस ग्रीन है ये।
हाँ हाँ हाँ,
ये बिल्कुल क्लीन है।
ये बिल्कुल साफ सुथरा बैम्बू होता है। और ये जो है शादियों में जो बारात वगैरह होती है उसके टेंट में जो लगाए जाते हैं डंडे, पोल लगाए जाते हैं, मैक्सिमम उसके यूज के लिए
पोल पोल
आठ फीट पे तो यहाँ जगह भी नहीं बचेगी, वो उसे घेर लेगा इसमें आठ फीट।
हम लोग इसको यूज करते हैं, ठीक है।
मिलेगा ना, वो तो एक साथ मिल जाएगा, मिलाने के लिए ही हो।
हाँ,
अच्छा, और कौन सा है संदीप जी?
तो ये हमारे पास जो, अ, बेड़े थे हमने आपको दिखाए, ठीक है।
बस आप आप देखो।
Dendrocalamus giganteus का जंगल में है वो अंदर, उसको जाना पड़ेगा फिर उधर।
तो संदीप जी, आपकी बिजीनेस की वजह से आज के लिए आपका धन्यवाद, और किसान साथियों की बहुत बड़ी मदद होगी इस जानकारी से।
आ, जी।
अब ये त्यागी जी जो है आगे इसको बढ़ाएंगे और किसानों को इस चीज़ से लाभान्वित करेंगे कि वो सही जगह और सही पौधा लगाएं।
जी सर, जी
देखभाल के लिए आगे और बता दिया जाएगा।
किसान साथियों, ये थी एक छोटी सी चर्चा बांस पर और ऑथेंटिक चर्चा थी। संदीप जी बहुत बिजी हैं, अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स इनका वेट कर रहे हैं जिन्हें दिखाएंगे, और फिर भी मैं इनको कष्ट दूंगा आगे कि भाई इनसे कुछ और जानकारी हासिल हो। इसी के साथ मैं संदीप जी का और जो हेड माली है हमारे उनका धन्य, मनीष जी का धन्यवाद करना चाहता हूं, और साथ में डॉक्टर साहब का भी, जिनकी कारण ये विजिट पॉसिबल हुई। इसी के साथ विदा लेते हैं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
नमस्कार। अच्छा।